दोस्तों, अगर आप 18 साल के हो चुके हैं या फिर कुछ ही महीनों में होने वाले हैं और आपने अभी तक अपना वोटर आईडी कार्ड नहीं बनवाया है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने mobile से ऑनलाइन घर बैठे ही अपने वोटर आईडी कार्ड को कैसे बनवा सकते हैं। दोस्तों, वोटर आईडी कार्ड को बनवाना आज की तारीख में बहुत ही ज़रूरी है। वोटर आईडी कार्ड न केवल आपके वोट डालने के काम आता है, बल्कि कई जगहों पर यह आपके पहचान पत्र के रूप में भी काम आता है। आप अपने आधार कार्ड की सहायता से अपने वोटर आईडी कार्ड को बड़ी आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। वो कैसे, चलिए उसका पूरा प्रोसेस जान लेते हैं। दोस्तों, अपने फ़ोन से वोटर आईडी कार्ड को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में वोटर हेल्पलाइन ऐप को डाउनलोड करना है। सिंपली आपको प्ले स्टोर पर जाना है और वोटर हेल्पलाइन सर्च करना है और वोटर हेल्पलाइन ऐप को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको ऐप को ओपन करना है। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे, आपसे कुछ लॉगिन डिटेल्स मांगी जाएंगी, जैसे कि आपका मोबाइल नंबर, पासवर्ड। यहाँ पर अगर आपने पहली बार इस ऐप को डाउनलोड किया है तो पहले आपको इस ऐप पर रजिस्ट्रेशन करना होगा और अपने पासवर्ड को क्रिएट करना होगा। उसके लिए आपको नीचे न्यू यूज़र पर क्लिक करना है। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है और नीचे सेंड ओटीपी बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपको कुछ इस तरह से स्क्रीन दिखाई देगी, जहां पर आपको कुछ डिटेल्स एंटर करनी है, जैसे कि आपका मोबाइल नंबर, आपका नाम और अपनी पसंद का जो भी पासवर्ड आप चाहते हैं उसे यहाँ पर भर देना है। और उसके बाद आपके मोबाइल पर मिले ओटीपी को यहाँ पर भरना है और नीचे सबमिट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका ऐप पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको दोबारा से ऐप को ओपन करना है और अपनी लॉगिन डिटेल्स के साथ यहाँ पर लॉगिन कर लेना है, यानी कि अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है उस पासवर्ड को यहाँ पर भर देना है और उसके बाद नीचे सेंड ओटीपी बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होगा। उस ओटीपी को आपको नीचे यहाँ पर भर देना है और उसके बाद नीचे लॉगिन नाउ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपका वोटर हेल्पलाइन ऐप में लॉगिन हो जाएगा और आपको कुछ इस तरह से बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। इन ऑप्शंस में से आपको पहले ऑप्शन वोटर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, आप देखेंगे आपको कुछ इस तरह से स्क्रीन दिखाई देगी। यहाँ पर आपको पहले option form six new voter registration पर क्लिक करना है। उसके बाद अगले पेज पर आपको नीचे लेट्स स्टार्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही अगली स्क्रीन आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगी। यहाँ आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है और नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अगले पेज पर आपको सबसे पहले अपने स्टेट को चुनना है, उसके बाद अपने डिस्ट्रिक्ट को चुनना है, उसके बाद अपनी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी को चुनना है।
और उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर चुनना है। डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद नीचे आपको एक डेट ऑफ बर्थ प्रूफ भी यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में आप क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करना है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आप इन सभी डॉक्यूमेंट्स में कोई भी एक डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं आधार कार्ड को चुन लेता हूँ। उसके बाद आपको नीचे अपने आधार कार्ड की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी को अपलोड कर देना है। यहाँ पर सिंपली अपलोड पर क्लिक करना है और आधार कार्ड की इमेज को यहाँ पर अपलोड कर देना है, जो कि जेपीईजी और जेपीईजी फॉर्मेट की होनी चाहिए और फाइल का साइज मैक्सिमम दो एमबी का होना जरूरी है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, अगले पेज पर सबसे पहले आपको अपनी फोटोग्राफ को यहाँ पर अपलोड करना है। फोटो यहाँ पर जेपीईजी या फिर जेपीईजी फॉर्मेट का होना जरूरी है और फाइल का साइज 200 केबी के नीचे होना जरूरी है। तो यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करके अपनी फोटोग्राफ को यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने जेंडर को सेलेक्ट करना है। उसके बाद अपने नाम के फर्स्ट नेम को यहाँ पर भरना है। यहाँ पर जैसे ही आप अपने नाम को भरेंगे, नीचे आप देखेंगे हिंदी में ऑटोमेटिकली आपका नाम आ जाएगा, जिसे आपको एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद नीचे अपने सर नेम को यहाँ पर भरना है। उसके बाद नीचे अपने आधार नंबर को यहाँ पर भरना है। आधार नंबर भरने के बाद नीचे अपने मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद अगर आपके पास आपकी कोई ईमेल आईडी है तो उसे यहाँ पर भर देना है। उसके बाद डिसेबिलिटी में आप देखेंगे यहाँ पर विकलांग लोगों के लिए ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आपके ऊपर ये एप्लीकेबल होता है तो उसे टिक कर देना है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अगले पेज पर आपको अपने रिलेशन में किसी भी व्यक्ति की डिटेल्स को यहाँ पर भरना है, जैसे कि father, mother, wife, legal guardian. मेरे केस में यहाँ पर मैं फादर की डिटेल्स भर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैंने फादर को चुन लिया है। उसके बाद नीचे रिलेटिव के नाम को और सर नेम को यहाँ पर भर देना है। यहाँ भी ऑटोमेटिकली हिंदी में नाम आ जाएगा। उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर अगेन क्लिक करना है। अगले पेज पर आपको अपने कंप्लीट एड्रेस को फिलअप करना है। उसके बाद नीचे आप देखेंगे आपसे एड्रेस प्रूफ मांगा जाएगा, तो यहाँ पर सेलेक्ट एड्रेस प्रूफ में आपको अपने एड्रेस प्रूफ को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप देखेंगे लिस्ट में दिए गए किसी भी डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पर एड्रेस प्रूफ के लिए चुन सकते हैं और उसे अपलोड कर सकते हैं। मेरे केस में यहाँ पर मैं आधार कार्ड को अपलोड कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर आधार कार्ड चुन लेता हूँ। उसके बाद नीचे अपलोड पर क्लिक करके अपने आधार कार्ड की कॉपी को यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपनी फैमिली मेंबर्स में से जिसके पास पहले से voter id card है उसकी डिटेल्स यहाँ पर भरनी है। पहले आपको यहाँ पर रिलेशन टाइप को सेलेक्ट करना है, जैसे कि मेरे केस में यहाँ पर मैंने फादर को चुन लिया है।
उसके बाद फैमिली मेंबर के नाम को यहाँ पर भरना है और नीचे उसके वोटर आईडी नंबर को यहाँ पर भर देना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, अगले पेज पर आप देखेंगे आपको एक डिक्लेरेशन दिखाई देगी, जिसमें सबसे पहले आपको अपनी स्टेट को चुनना है, उसके बाद अपने डिस्ट्रिक्ट को चुनना है और नीचे अपने विलेज या टाउन के नाम को भर देना है। उसके बाद नीचे आपको आप इस एड्रेस पर कब से रह रहे हैं उस डेट को नीचे आपको चुन लेना है। अगर आप जन्म से इस एड्रेस पर जो एड्रेस आपने दिया है उस पर रह रहे हैं तो यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ को चुन लेना है। उसके बाद लास्ट में यहाँ पर अपने प्लेस को यहाँ पर भरना है और नीचे डन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपको आपके फॉर्म का पूरा का पूरा प्रीव्यू दिखाया जाएगा। उसमें आपको दोबारा से सारी डिटेल्स चेक कर लेनी है और अगर सारी डिटेल्स आपकी सही भरी हैं तो नीचे कंफर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म पर क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा और आपको एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए एक रेफरेंस नंबर भी दिया जाएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के कुछ ही दिनों बाद आपका वोटर आईडी आपके घर के एड्रेस पर पहुंच जाएगा। आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। उसके लिए आपको होम पेज पर जाना है और यहाँ पर दोबारा से वोटर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे अगली स्क्रीन पर ऊपर आप देखेंगे यहाँ आपको track status of your form पर क्लिक करना है। अगली स्क्रीन पर आपको अपने रेफरेंस नंबर को यहाँ पर भरना है। उसके बाद अपनी स्टेट को चुनना है और नीचे ट्रैक स्टेटस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका करंट स्टेटस यहाँ पर दिख जाएगा। और अगर आपका वोटर आईडी कार्ड इशू हो चुका है तो आप उसकी पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे, वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उसे देखकर आप अपने वोटर आईडी कार्ड की पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप घर बैठे ही ऑनलाइन अपने मोबाइल से ही अपने नए वोटर आईडी कार्ड को बनवा सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर भेजिएगा। अभी के लिए धन्यवाद, अगली वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे। All the best.